हेलो गाइस, मेरा नाम है गुलाम गौस, आप देख रहे हैं Tech Simple. तो आज हम दो फ़ोन का comparison करेंगे। comparison करने के पीछे ये कारण है कि OnePlus Nord CE 3 Lite जब से आया है मार्केट में लोग कंफ्यूज है कि OnePlus Nord CE 3 Lite को परचेज करें या कोई दूसरा विकल्प बीस हज़ार के बजट में देखें। दोनों का प्राइस बीस हज़ार में आपको आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस G B internal memory दे देगा। देखिए, सबसे पहला जो इसका comparison है वो हम आपको बता देते हैं कि इसका डिस्प्ले कैसा है। तो display OnePlus Nord CE 3 का पहले हम रखेंगे, दूसरे नंबर पे iqoo Z7 का रखेंगे। डिस्प्ले आपको 6.72 इंच का full H D I P S one twenty hertz का आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है। वन प्लस में I P S display मिलता है, एमोलेड या सुपर एमोलेड आपको इसमें नहीं मिलता है देखने के लिए। ब्राइटनेस की बात करें तो आपको 550 निट्स तक का ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाता है इसमें। iqoo Z7 की बात करें तो यहाँ पे आपको 6.3 इंच का डिस्प्ले मिल जाता है जो कि फुल एच डी रहेगा। 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले है इसमें और इसमें आपको एमोलेड स्क्रीन देखने के लिए मिल जाता है जिसका ब्राइटनेस जो पिक निट्स है वो आपको 1300 निट्स तक मिल जाएगा। तो आप इसको डायरेक्टली सनलाइट में अगर देखेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलेगा। तो डिस्प्ले आपको जो है वन प्लस से ज़्यादा अच्छा iQOO में मिल जाता है, लेकिन जो गेमर्स है उनके लिए वन प्लस का डिस्प्ले ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि यहाँ पे जो डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट है वो आपको one twenty hertz one plus में देखने के लिए मिल जाता है। बात करें यूट्यूब कंटेंट देखने की तो यहाँ पे वन प्लस में आप जो है थाउजेंड एटी पिक्सल यानी फुल एच डी में कोई भी चीज़ को देख सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं देख सकते हैं। लेकिन iqoo Z7 में जो है आप यूट्यूब पे फोर के में 60 फ्रेम पर सेकेंड एच डी आर वाला वीडियो को काफ़ी आसानी से देख सकते हैं। तो देखिए, अगर टू के का वीडियो या फोर के का वीडियो अगर देखना हो तो आप वन प्लस में नहीं देख सकते, लेकिन iQOO में आप देख सकते हैं। बिल्ड एंड डिज़ाइनिंग की बात करें तो देखिए दोनों फ़ोन जो है प्लास्टिक फ्रेमिंग के साथ में और प्लास्टिक के साथ में देखने के लिए मिलता है। लेकिन एक चीज़ हम आपको बता दें कि वन प्लस जो है ग्लोसी फिनिशिंग के साथ में आता है और iQOO जो है वो मैट फिनिशिंग के साथ में आता है। तो दाग धब्बे वाला जो हिसाब किताब है वहाँ पे वन प्लस में देखने के लिए मिलेगा, लेकिन आपको जो है iqoo Z7 में देखने के लिए नहीं मिलेगा। वेट आपको 195 ग्राम ऐसे टेक्निकल लिखा गया है, लेकिन जब हमने इसका वेट किया था तो 199 ग्राम के आसपास हुआ था ये। और थिकनेस की बात करें तो 8.5 mm का थिकनेस देखने के लिए मिलता है इसका। iqoo Z7 wait की बात की जाए तो 173 ग्राम, जो कि इससे करीब करीब 27 ग्राम या 26 ग्राम आप कह लीजिए कि कम है वेट इसका। तो ये काफ़ी हल्का है। और दूसरा यहाँ पे बेनिफिट ये है कि ये 7.8 mm का है, तो हल्का भी है और थिकनेस भी इसका कम है। अब आते हैं हम स्टोरेज की तरफ में। रैम टाइप की बात करें दोनों फ़ोन का तो आपको L P D D R four X मिल जाता है। रोम की बात करें तो U F S two point two आपको मिल जाता है दोनों में। दोनों में अगर एक्सपेंडेबल की बात की जाए तो आप वन टेराबाइट तक एक्सपेंड कर सकते हैं मेमोरी कार्ड लगा करके। लेकिन सिम स्लॉट की बात करें तो यहाँ पे आप दो सिम लगा सकते हैं दोनों में, या तो एक सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, जो कि हाइब्रिड सिम स्लॉट है। फिंगरप्रिंट की बात करें तो आपको OnePlus Nord CE 3 Lite में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिल जाता है और iqoo Z7 में आपको फिंगरप्रिंट जो है डिस्प्ले में मिल जाता है। तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जो काफ़ी स्टैंडर्ड बनाता है फ़ोन को।
अब बात करेंगे हम इसका प्रोसेसर का। देखिए प्रोसेसर जो होता है वो पूरे फ़ोन का मेन चीज़ होता है, मेन पार्ट होता है, ठीक है। आजकल कैमरा और प्रोसेसर दो चीज़ अच्छा होना चाहिए फ़ोन में। वन प्लस में आपको स्नैपड्रैगन 695 6 एन एम का प्रोसेसर मिलता है। जीपीयू की बात करें तो आपको एड्रीनो 619 आपको देखने के लिए मिल जाता है। आईक्यू में आपको जो है डायमेंसिटी 920 मिल जाता है, जो कि सिक्स एन एम का प्रोसेसर है। जीपीयू की बात करें तो यहाँ पे माली 68 एम सी फोर है। अंतुतु स्कोर की बात करें टोटल की तो यहाँ पे आपको 4 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर जो है स्नैपड्रैगन 695 में यानी वन प्लस में देखने के लिए मिल जाता है। आईक्यू की बात करें तो यहाँ पे अंतुतु स्कोर करीब करीब आपको 4,91,000 यानी लगभग 5 लाख के आसपास में मान के चल सकते हैं। तो 1 लाख का यहाँ पे अंतुतु स्कोर में डिफरेंस है। तो ज़्यादा पावरफुल जो है सिंगल वर्ड में अगर बोला जाए तो आईक्यू आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो गेमिंग परफॉर्मेंस या कुछ भी आप करते हैं तो आईक्यू में थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड चलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों में आपको एंड्रॉयड 13 देखने के लिए मिलता है। और यूआई की बात करें तो ऑक्सीजन 13.1 आपको वन प्लस में देखने के लिए मिलेगा और आईक्यू में आपको फन टच 13 देखने के लिए मिलता है। तो ये तो खैर दोनों का लगभग सेम आप मान के चल लो। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो 5000 हज़ार एम एच बैटरी आपको वन प्लस में देखने के लिए मिलता है 67 वाट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में, लेकिन बॉक्स के साथ में आपको 80 वाट का चार्जर देखने के लिए मिलता है। पैंतालीस सौ एम एच बैटरी आपको आईक्यू में देखने के लिए मिलता है और 44 वाट के चार्जिंग सपोर्ट करता है और बॉक्स में भी आपको यही चार्जर मिलेगा। लेकिन दोनों फ़ोन जो है चार्जिंग स्पीड सेम लेता है, एक घंटा पाँच मिनट में दोनों फ़ोन फुल चार्ज होते हैं जीरो से हंड्रेड परसेंट। कैमरा क्वालिटी की बात करें तो देखिए 108 मेगापिक्सल आपको वन प्लस में देखने के लिए मिलता है। आईक्यू की बात करें तो चौंसठ मेगापिक्सल देखने के लिए मिलता है और दो दो मेगापिक्सल है, इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, ये किसी काम के नहीं होते हैं। 16 मेगापिक्सल आपको सेल्फी कैमरा वन प्लस में भी देखने के लिए मिलता है और आईक्यू में भी आपको 16 मेगापिक्सल देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन 108 मेगापिक्सल कैमरा जो है ये पावरफुल है कि नहीं, इस video me हम बात करेंगे अभी। देखिए इसमें आपको ई I S मिलता है, ठीक है। वीडियो रिकॉर्डिंग जब करेंगे आप तो इलेक्ट्रॉनिक्स इमेज स्टेबलाइजेशन आपको इसमें देखने के लिए मिलता है, जो कि चौंसठ मेगापिक्सल वाले कैमरा में आपको जो है ओ I S मिलता है, यानी ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। तो वीडियो रिकॉर्डिंग जब आप करेंगे तो ज़्यादा स्मूथ आपको वीडियो आईक्यू में देखने के लिए मिलेगा। और वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो मैक्सिमम आप जो है 1080 पिक्सल यानी फुल एच डी में 30 फ्रेम पर सेकंड पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आप रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हैं वन प्लस में। और वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें अगर आईक्यू में तो आप 4K में 30 फ्रेम पर सेकंड मैक्सिमम रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अगर फुल एचडी में रिकॉर्डिंग करेंगे तो यहाँ पे एक और फ़ायदा आपको देखने के लिए मिल जाता है कि 30 फ्रेम पर सेकंड तो आप रिकॉर्डिंग कर ही पाएंगे, लेकिन 60 फ्रेम पर सेकंड का भी ऑप्शंस मिल जाता है। ये बहुत मैटर करता है वीडियो रिकॉर्डिंग में, खास करके जब आप कैमरा को मूव करते हैं स्पीड में, उस समय 60 फ्रेम पर सेकंड जो है बहुत मैटर करता है वहाँ पे। तो ये आपको जो है रिकॉर्डिंग और कैमरा स्टेबलाइजेशन जो है आपको ज़्यादा अच्छा देखने के लिए मिलता है iQOO में। स्लो मोशन रिकॉर्डिंग की बात करें तो यहाँ पे आप 720 पिक्सल में दोनों में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। फ्रेम रेट की बात करें तो 120 फ्रेम पर सेकंड आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं वन प्लस में, और 960 फ्रेम पर सेकंड तक आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं वीवो में, जो कि सुपर स्लो मोशन के जैसा काम करता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा स्लो मोशन हो जाएगा। तो यहाँ पे अब कैमरा में अगर देखा जाए तो बहुत सारा चीज़ है जो वन प्लस से ज़्यादा अच्छा जो है iQOO करके दे रहा है। यहाँ पे कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई 5 आपको जो है वन प्लस में देखने के लिए मिलता है, वाईफाई 6 आपको Z7 में देखने के लिए मिलता है। ब्लूटूथ 5.1 आपको वन प्लस में देखने के लिए मिलता है, ब्लूटूथ 5.2 आपको iQOO में देखने के लिए मिलता है। OTG दोनों में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। NFC की बात करें तो आपको वन प्लस में NFC देखने के लिए मिलता है, लेकिन NFC आपको वीवो में देखने के लिए नहीं मिलता है। दोनों में FM नहीं है, 3.5 mm का जैक आपको दोनों में देखने के लिए मिल जाता है। स्पीकर की बात करें तो आपको स्टूडियो स्पीकर देखने के लिए मिलता है वन प्लस में, और आपको मोनो स्पीकर देखने के लिए मिलता है Z7 में। तो स्पीकर कहीं ना कहीं आपको और दोनों में लाउड तो है, लेकिन ज़्यादा लाउड आपको जो है वन प्लस में देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए फाइनली कंक्लूजन की बात करते हैं। अब कंक्लूजन में ये बताएंगे कि कौन कहाँ पे विनर हो रहा है। तो डिस्प्ले में सिंपल यहाँ पे iQOO Z7 winner हो रहा है। रीज़न ये है कि ये फुल एच डी डिस्प्ले है आपका, 90 हर्ट्ज यहाँ पे बस दे रहा है, और यही एक थोड़ा सा नुकसान है। बाकी यहाँ पे आप अगर यूट्यूब, यूट्यूब पे video देखेंगे तो 4K में आप video देख सकते हैं iqoo Z7 में, और 1080 पिक्सल यानी फुल एच डी में आप वन प्लस में देख सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है iQOO Z7 का कि यहाँ पे आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल जाता है। तीसरा फ़ायदा ये है आपका कि ये बहुत लाइट वेट है, 173 ग्राम का है और थोड़ा सा थिकनेस में भी कम है, 7.8 mm का थिकनेस है। प्रोसेसर में अगर विजेता की बात करें तो प्रोसेसर में भी जो है आपका iQOO Z7 निकल जाता है। डायमेंसिटी 920 जो है, जिसका अंतुतु स्कोर लगभग 4,91,000 के आसपास देखने के लिए आपको मिलेगा। तो यहाँ पे यही विनर हो रहा है। कैमरा की बात करें तो कैमरा में भी आपका जो है 108 मेगापिक्सल मैटर नहीं करता है, पहले ही हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने के लिए मिलता है, जो कि बहुत बड़ी बात है 20,000 के प्राइस में। और 60 फ्रेम पर सेकंड अगर दे रहा है तो ये भी काफ़ी अच्छा है। सुपर स्लो मोशन का ऑप्शंस मिल जाता है, जो कि आपको वन प्लस में देखने के लिए नहीं मिलता है। एक फ़ायदा ये भी है कि वाईफाई प्लस ब्लूटूथ दोनों अपग्रेड है। देखिए ये सारा डिटेल्स बताने के बाद इसका कंक्लूजन यही निकल के आता है कि iQOO Z7 जो है कई गुना ज़्यादा बेहतर है OnePlus Nord CE 3 Lite से। अब आपको कौन सा परचेज करना है ये हम नहीं बताएंगे आपको, आप डिसीजन करोगे। दोनों का प्राइस जो है सेम है, 20,000 में आठ एक सौ अट्ठाईस आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यही था इस video में। video अगर आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल Tech Simple को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए अलविदा।